नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तेकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों यह दी आपका यूएस्बी डिबागिंग जो है आपके एंड्रोइट पर काम नहीं कर रहें तो आपको यहाँ पर मैं एक ट्रॉबल सुटिंग प्रोसेस बता रहता हूँ उसको सिंप्ली आप फोलो किजएगा आपका जो प्रॉब्ले में सॉल्फ हो जाएगा लेकिन उसके लिए आपको जो है यहाँ पर वीडियो को आंतक देखना होगा जो भी मैं सॉलूशन बताने वाला उसको एक्जेक्ली आपको फोलो करना होगा तब जाके यह प्रॉब्लेम सॉल्फ होगा वरना दोस्तों आपको दुवारा से प्रॉब्लेम आ सकते हैं और आपको यहाँ पर किसी भी तरह का प्रॉब्लेम आते हैं तो आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकत सारी सार आप कॉमेंट डाउन करके आमें एक्जेक्ट प्रॉब्लेम आपका किस चीस में आ रहा है आप वह भी बता सकते हैं ठीक है लेकिन वीडियो को पहले आप यहाँ पर देखे और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब यह उसका सोलुशन करने से पहले डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए तो डिवाइस अपने रिस्टार्ट वगरा कर लिया चलो ठीक है तो आपको क्या करने नेक्स्ट में आपको जाना है सेटिंग पर सेटिंग पर जाके दूस्तों आपको यहाँ पर पहले तो आपना आपको development option यहाँ पर click करना है ठीक है उसके बाद दोस्तों तो इसको मैं बेक कर देता एक बार तो यहाँ पर सर्च करना है USB debugging तो यह रहा इसको एक बार जो है तो एक बार disable कर दीजिए ठीक है disable कर जी दिशिबल करंके एक बार enable कीजिए और okay कर दीजिए इसके बार रिवोग USB debugging authorization का जो option है उसमें क्लिक करके आपको ok करना है सारे साथ install via USB जो आपको यह पर डेख रहा है allow installing apps via USB ठीक है तो इसको नहीं चाहिए उसके बाद USB debugging security settings तो इसको आप off कर दीजेगा ठीक है आप देख सकते USB debugging को यहाँ पर on करना है और दोस्तों उसके बाद problem solve हो जाएगा यहीं problem solve नहीं होता है simply solution को follow करने के बाद इसको off कर दीजे और आपका जो यहाँ पर developer option है उसको भी बंद कर दीजे तो उसको बंद करने से दोस्तों क्या होगा आपका developer option यहाँ से चला जाएगा ठीक है आप यहाँ पर डेख लिजेगा थोड़ा सा वेट करना होगा आपको तो developer option को यहाँ पर आप disable कीजे उसके बाद दोस्तों बेक करके आप जाएगा आपके android phone पर I mean about phone पर जाके दोस्तों क्लिक कीजे MIUI वर्जिन पर तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों 4 step away, 2 step away और 1 step away यहाँ आप दोस्तों यहाँ पर developer option क्रेट हो चुका है scroll down करके दुबारा से आप जाए, additional setting पर क्लिक करें उसके बाद क्लिक करें आपके developer option पर तो उसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है वो तो आपको पता है जाके USB debugging को दुबारा से आपको allow करना होगा लेकिन उससे पहले दोस्तों मेरा काम यहाँ पर एक बढ enable कर देना है यहाँ पर तो उसके बाद दोस्तों देखेगा problem आपका solve हो जाएगा तो बस आपको यह process जो है फोलो करना है बिलकुल आच्छे तरह के से सारे साथ दोस्तों आपने जो Android का software है उसको भी अपग्रेट जरू करें तो फ्यूचर्स जो है इस तरह का काम नहीं करत है ठीक है तो enable करना मत भूलेगा आपका USB debugging सारे साथ अपग्रेट करना भी मत भूलेगा आपके Android को तो यह सब solution करने के बार problems solve हो जाएगा तो आज की इस वीडियो पर दोसो बस इतने थेंक्स पर वाचिंग